भूमि जनजाति के लोगों को ही क्या अंग्रेजों के द्वारा क्या बोला जाता था? चुआर।
बोला जाता था।
जमींदार किसको बोलते हैं?
क्षेत्र को एक पंचायत डैम है
पूरे को क्या बोला जाता है? जंगल महल बोला जाता है। और यहाँ पे माइथन डैम है। पंचेत डैम जो है ये आपका कौन सा? दामोदर नदी पर है। और ये आपका किस नदी पर है? आपका जाके बड़ाकर नदी पर है। और स्वीकृति प्राप्त होने के साथ ही इस क्षेत्र को क्या किया जाता है? जंगल महल का जिला का निर्माण किया जाता है। यानी कि जय हिंद, जोहार दोस्तों, Study4Goals में आपका स्वागत है। मैं विकास मंडल। दोस्तों आज के क्लास में हम लोग देखेंगे चुआर विद्रोह, ठीक है, जो कि क्लास ग्यारह है। इससे पहले दस क्लास हो चुके हैं। तो जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं सबसे पहले वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें, और साथ ही जो पिछला दस क्लास है उसको आप देख लें, उसके बाद आप इसको देखें तो और ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं चुआर विद्रोह, ठीक है। चुआर विद्रोह, ठीक। इसकी जो है स्टार्टिंग कब हुई थी? सेवनटीन सिक्सटी नाइन से लेके आपका सत्रह अठारह सौ पाँच ईस्वी तक ये आपका चुआर विद्रोह चला था, ठीक है। अब देखिए चुआड़ विद्रोह जो है आपका जाके वो कौन कौन से क्षेत्र में आपका पड़ता है चुआड़ विद्रोह, ठीक। सबसे पहले हम इसके बारे में जानकारी लेते हैं। तो देखिए चुआड़ विद्रोह का जो क्षेत्र था जहाँ पे विद्रोह हुआ था, तो आपको बता दें कि सबसे पहले यहाँ पे आपका आता है मानभूम, ठीक है, मानभूम जिसको क्या धनबाद वाला क्षेत्र बोला जाता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं बाड़भूम, ठीक है। अब देखिए ये वाला जो क्षेत्र है उस टाइम इसको क्या बोला जाता है? बाड़भूम। फिर हो गया आपका पंचेत, ठीक है। ये बीच वाला जो क्षेत्र है आपको याद होगा दोस्तों कि यहाँ पे एक पंचेत डैम है और यहाँ पे माइथन डैम है। पंचेत डैम जो है ये आपका कि कौन सा? दामोदर नदी पर है, और ये आपका किस नदी पर है? आपका जाके बड़ाकर नदी पर है आपका माइथन डैम, ठीक है। आप ज्योग्राफी अगर पढ़े होंगे तो आपको याद होगा। तो पंचेत डैम जो इलाका वही आपका क्या है? पंचेत राज्य उस समय का, ठीक है। और आपका हो गया एक सिंहभूम, कौन सा? सिंहभूम क्षेत्र। तो ये क्षेत्र जो है आपका जाके उस समय चुआड़ विद्रोह का ये मतलब कि केंद्र बिंदु हुआ करता था। इन चारों जगहों को मिला के जो है इस पूरे चारे जगहों को जो मिला के क्या बोला जाता था आपका? जंगल महल क्षेत्र, ठीक है। क्या बोला जाता था? जंगल महल उस टाइम, ठीक है। और याद रखिएगा ये संथाल परगना वाला जो क्षेत्र है जहाँ पे राजमहल की पहाड़ी है, इस क्षेत्र को क्या बोला जाता है? जंगल तराई, जंगल तराई। कंफ्यूज नहीं हो होइएगा कि जंगल महल किसको बोलते हैं और जंगल तराई। जंगल महल किसको बोलते हैं? ये चुआड़ विद्रोह वाला जो क्षेत्र है आपका, जैसे हो गया आपका जगह मानभूम यानी धनबाद वाला क्षेत्र, फिर आपका हो गया पंचेत, ठीक है, फिर आपका बाड़भूम, और फिर हो गया आपका यहाँ घाटशिला वाला जो क्षेत्र है जो सिंहभूम का आपका क्या था, इधर का केंद्र बिंदु था। तो ये वाला क्षेत्र को पूरे को क्या बोला जाता है? जंगल महल बोला जाता है, ठीक है। अब देखिए इस क्षेत्र में किस जनजाति के लोग निवास करते थे, ठीक है। जो जंगल महल क्षेत्र है जो ये चार क्षेत्रों को मिला के बोला जाता है, इस क्षेत्र में उस समय जो है भूमिज, ठीक है, भूमिज और घटवाल, घटवाल जनजाति के लोग यहाँ पे क्या करते थे, निवास करते थे, ठीक है। और ये जो भूमि जनजाति के जो लोग थे, ठीक है, ये भूमि जनजाति के लोगों को ही क्या अंग्रेजों के द्वारा क्या बोला जाता था, चुआर बोला जाता था। तो दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि चुआर विद्रोह जो है ये कैसे स्टार्ट हुआ आपका, मतलब कि इसका जो नामांकन कैसे हुआ, तो जो भूमिज लोग यहाँ पे रहते थे, यानी कि जो नीची जाति के लोग, यानी अंग्रेज द्वारा जो है भूमिजों को नीची जाति के तौर पर देखा जाता था और इसको क्या बोला जाता था, चुआड़ बोला जाता था, ठीक है। और यही लोगों के विद्रोह करने की वजह से इस इसका जो है नाम क्या पड़ा, चुआड़ विद्रोह, ठीक है। अब देखिए ये चुआर लोग जो हैं इसका काम क्या था, ये पशु पक्षियों के शिकार करते थे, ठीक है, साथ ही जंगलों में खेती करते थे और जंगलों में जो भी आपका जैसे जो फ्रूट्स हो गए, यानी कि फल मूल कंद वगैरह ये सब जो खाते थे उसका भी वो लोग क्या करते थे, भोजन के तौर पे लेते थे और उसका व्यापार भी करते थे वो लोग, ठीक है। इसके अलावा जो है जो चुआर लोग जो थे आपका जाके जो भूमिज लोग जो थे, चुआर और भूमिज आपका क्या हो गया, एक ही हो गया, बस वही भूमिज का नामांकन क्या कर दिया गया अंग्रेजों के द्वारा, उसको चुआर किया किया गया, ठीक है। अब देखिए इसके अलावे जो है ये जो चुआर लोग हैं, स्थानीय जमींदार, जो यहाँ के जो जमींदार थे, यहाँ के इस क्षेत्र के जो जमींदार थे, इन जमींदारों के यहाँ पे सिपाही के तौर पे रहते थे, ठीक है। और जिसको क्या बोला जाता था, सिपाही के तौर पे, इस सिपाही को एक अलग नाम से जाना जाता था जिसको बोलते हैं पाइक, ठीक है दोस्तों, क्या नाम याद रखिएगा, पाइक, ठीक है। यानी कि भूमिज लोगों को ही चुआर बोला जाता था। चुआर किसको कौन बोलता था, अंग्रेज अधिकारी उसको चुआर या चुआर बोलते थे, ठीक है। और इसी को पाइक बोला जाता था। वैसे चुआड़ लोग यानी कि भूमिज लोग जो स्थानीय जमींदारों के यहाँ पे नौकरी करते थे एज ए कांस्टेबल के तौर पे, यानी कि सिपाही के तौर पे, उसको क्या बोला जाता था, पाइक बोला जाता था, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया। अब आइए दोस्तों हम लोग चुआर विद्रोह के कारण जानेंगे, ठीक है। चुआर विद्रोह के कारण, ठीक है। तो देखिए चुआर विद्रोह का क्या कारण था, इसके बारे में हम लोग बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे, उसके बाद आगे हम लोग बढ़ेंगे। सबसे पहले इससे पहले वाला जो ढाल विद्रोह हम लोग पढ़े थे तो आपको याद होगा कि यहाँ से जब मिदनापुर से यहाँ पे आता है आपका जाके ढालभूम क्षेत्र पे, अंग्रेज़ों के द्वारा सत्रह सौ सड़सठ में यहाँ पे ढालभूम क्षेत्र पे आक्रमण करते हुए घाटशिला में क्या कर लिया जाता है, कब्जा कर लिया जाता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं क्या कि यहाँ से फिर ये पलायन करते हैं किधर, अंग्रेज़ अधिकारी जो है किधर जाते हैं, बाड़भूम की ओर। तो बाड़भूम और घाटशिला के बीच वाले क्षेत्र में जो स्थानीय लोग रहते थे, कौन रहते थे स्थानीय लोग, आपका जाके भूमिज, ठीक है। थोड़ा ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, ये भूमिज लोग जिसको अंग्रेज़ों के द्वारा क्या बोला जाता था, इसी लोगों को क्या बोला जाता था, चुआर बोला जाता था, ठीक है। जब अंग्रेज़ यहाँ पे आए तो फिर से वही जो तोता की तरह रटा हुआ है कि इस क्षेत्र का जो है बंगाल, बिहार, उड़ीसा का दीवानी किसको प्राप्त है, अंग्रेज़ों को प्राप्त है। किसके द्वारा, शाह आलम द्वितीय के द्वारा, और जिसको हम लोग 26 लाख रुपए वार्षिक सालाना जो है मालगुजारी के तौर पे हम लोग उसको देते हैं। तो इस पूरे क्षेत्र का जो है बिहार हो गया, बंगाल हो गया, उड़ीसा हो गया और झारखंड हो गया, इस पूरे क्षेत्र का दीवानी वसूलने का अधिकार किसके पास है, अंग्रेजों के। उसी के तर्ज पे उसने क्या किया, इस क्षेत्र में जो है, इस क्षेत्र में जो है आपका जाके अंग्रेजों जो है अपना जो है मतलब कि मनमानी करने लगा। यहाँ के जो चुआर लोग जो थे, यानी कि जो भूमिज लोग थे, इसके ऊपर क्या करने लगा, टैक्स थोपने लगा। यहाँ के जो स्थानीय ज़मींदार जो थे उसके ऊपर टैक्स थोपने लगा, जो जागीरदार थे उसके ऊपर टैक्स थोपने लगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे एक वर्ड आया आपका ज़मींदार और एक आया आपका जागीरदार, इन दोनों के बीच में थोड़ा सा अंतर है, जान लेते हैं। ज़मींदार किसको बोलते हैं? देखिए ज़मींदारों के पास जो होता है ना, एक भूमि का बड़ा या छोटा हिस्सा होता है, ठीक है, जिस पे वो सिर्फ क्या करता है, उससे कृषि संबंधित चीज़ों पे वो उनका नियंत्रण होता है और उसके बदले में फिर क्या करता है, वो वहाँ से कर वसूलता है या फिर उपज का हिस्सा जो है कुछ अपने अधिकार क्षेत्र में रखता है। मान लीजिए कि ज़मींदार का जो है, मान लीजिए कोई ज़मीन है, ठीक है, इस क्षेत्र पे जो है इसका सिर्फ यही अधिकार होता था कि यहाँ पे जितनी भी पैदावार हो, जितनी भी कृषि होती थी, उसका एक उपज का हिस्सा यानी एक भाग जो होता था वो टैक्स के तौर पे कलेक्ट करना काम किसका था, ज़मींदार का। ये सिर्फ कर वसूलने का काम करता था कौन, ज़मींदार। जागीरदार क्या होता था, इस भूमि का मालिक होता था, यानी कि वो चाहे तो आपका जागीरदार कहने का मतलब है क्या कि वो चाहे तो उस ज़मीन को किसी और ज़मींदार को दे सकता था, ठीक है, या फिर इसके एक भाग को वो किसी दूसरे को बेच सकता था। यानी कि आधिकारिक तौर पे जो है इस ज़मीन का मालिक जागीरदार होता था और ज़मींदार क्या होता था कि इस पर टैक्स वसूलने का काम होता था ज़मींदार का। अब देखिए ये जो ज़मीन है ये जो है आपको किसके द्वारा, जागीरदार जो होता था वो राजाओं के द्वारा जो है कभी-कभी खुश होकर राजाओं के द्वारा किसी व्यक्ति को जागीर दान में दे दिया जाता था। मान लीजिए कि किसी से किसी व्यक्ति से प्रसन्न हो गया, कोई भी कारण हो, तो वो क्या करता था, जो अपनी भूमि जो है वो हमेशा के लिए किसी व्यक्ति को दान में दे दिया जाता था, तो उसको बोलते थे यानी जागीर दान में देना। तो जो लोग को जागीर दान में दे दिया जाता था हमेशा के लिए, यानी कि उसमें राजा का अब कोई हस्तक्षेप नहीं होगा, ना ही राजा को उसमें टैक्स देना होता, तो वो होता था कौन, जागीरदार। और वही ज़मीन पे जब टैक्स वसूलने का काम कौन करता था, ज़मींदार, यानी एज ए ज़मींदार क्या होता था, एज ए मीडिएटर होता था, जो क्या करता था, इस क्षेत्र इस ज़मीन में जो है किसी व्यक्ति के द्वारा यानी कि किसी कृषक के द्वारा यहाँ पे जब खेती होता था, खेती करवाया जाता था, तो उसका एक उपज का हिस्सा कर के तौर पे वो क्या करता था, ज़मींदार लेता था। और इसके बदले में फिर वो ज़मींदार क्या करता था, जागीरदार को टैक्स देता था। अगर जागीरदार की ज़मीन है तो जागीरदार को देता था, अगर राजा का ज़मीन है तो राजा को वो ज़मींदार टैक्स देता था, ठीक है। तो ये सिस्टम चलता था। अब यहाँ पे जब अंग्रेज अधिकारी आए, आप यहाँ पे देखते हैं हम लोग, जब यहाँ पे अंग्रेज अधिकारी आए, ये बाड़भूम वाला क्षेत्र हो गया, ये घाटशिला वाला क्षेत्र, इस क्षेत्र में जब अंग्रेज अधिकारी यहाँ पे आए तो सबसे पहले इसने क्या किया, यहाँ के जो कृषक लोग जो थे वो लोगों पे अपना टैक्स थोपना स्टार्ट किए। तो जो कृषक जो थे, यानी कि जो आपका जाके यहाँ पे कृषक मतलब क्या, जो भूमि यानी जो छुआड़ लोग जो थे, जब वो लोग टैक्स देने में असमर्थ हो गए तो उसने क्या किया, उसके ज़मीन को अवैध रूप से कब्जा करना स्टार्ट कर दिया अंग्रेज़ों के द्वारा कि तुम्हारे, तुम तो टैक्स नहीं दे रहे बाबू, तो हमको तो पैसा चाहिए। तो उसके बदले में क्या किया, उसके ज़मीन को अवैध रूप से अपने कब्जे में लेके क्या किया, किसी ज़मींदार को बेच दिया, ठीक है। अब उस ज़मींदार क्या किया, उस ज़मीन को लेके उसमें क्या किया, कृषि वगैरह करता था यानी पैदावार करता था, उसका एक उपज का हिस्सा या फिर टैक्स के तौर पर अंग्रेज अधिकारी को देने लगा। अब उसके बाद मान लीजिए कोई ज़मींदार जो है वो उस ज़मीन को मान लीजिए कि एक भूमि का भाग को जो है उस पर मान लीजिए सपोज that कि उसको पंद्रह हज़ार रुपये सालाना देना है, पंद्रह हज़ार रुपये अंग्रेज़ों को वार्षिक देना है, ठीक है।
लेकिन अब किसी कारणवश मान लीजिए वहाँ पे खेती नहीं होती है उस ज़मीन में, सपोज that कि ये आपका एक ज़मीन का टुकड़ा है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है ज़मींदारों को बताया गया कि ठीक है यहाँ पे आप खेती कीजिए, खेती करने के बाद हमको जो भी है नहीं है कैसे कीजिएगा नहीं कीजिएगा हमको नहीं मतलब, आप हमको पंद्रह हज़ार रुपया जो है क्या दीजिएगा, टैक्स दीजिएगा सालाना, बाद बाकी आपको जितना मुनाफा कमाना है अपना कमा लीजिए। लेकिन कभी-कभी क्या होता था कि मान लीजिए कि यहाँ पे मान लीजिए कि खेती नहीं हो पाती थी, कभी बारिश नहीं हुई या फिर कभी किसान लोग यहाँ पे नहीं आए, काम नहीं हुआ, पैदावार अच्छी नहीं हुई, तो उस कंडीशन में क्या होता था कि ज़मींदार लोग भी कभी-कभी क्या हो जाते थे, घाटे में रहते थे। तो वो लोग जब जो है टैक्स जो है आपका पंद्रह हज़ार रुपये जो टैक्स देना होता था, मान लीजिए ये एक साल में किसको आपका जाके अंग्रेज़ों को जब नहीं दे पाते थे, तो इस जागे ये जो आपका खेत है यानी इसकी जो ज़मीन है ये क्या क्या कर दे, दिया जाता था, दूसरे ज़मींदार को नीलामी के तौर पे दे दिया जाता था। कहने का मतलब कि इस ज़मीन को नीलामी कर दिया जाता था। अब देखिए नीलामी को थोड़ा अच्छे से समझते हैं, नीलामी मतलब क्या होता है। मान लीजिए कि कोई क्षेत्र है, ठीक है, सपोज that कि ये क्षेत्र है, ठीक है, ये कोई इलाका है। अब यहाँ पे इस इलाके का देखिए एक संपत्ति का नीलामी अलग होता है और एक आपका क्षेत्र का नीलामी, दोनों अलग-अलग होता है। मान लीजिए कोई घर की नीलामी होती है तो वो आपका क्या होता है कि घर, मान लीजिए कोई घर हो गया या फिर कोई गाड़ी हो गया, उसकी नीलामी तो उसमें बोली लगता है कि ठीक है हम पंद्रह सौ रुपया, दो हज़ार, पच्चीस सौ, पचास हज़ार तक मान लीजिए कि ख़त्म हो गया नीलामी, तो पचास हज़ार रुपया दे के वो वस्तु वो उसको दे देता है। लेकिन अगर कोई खेत है, कोई आपका खलियान है, कोई एक बड़ा एरिया है, उसकी नीलामी में क्या होता था कि चलिए इस, ये वाला क्षेत्र जो है इसको हम देते हैं। जैसे हम लोग क्या करते हैं कि पहले ज़माने में क्या होता था, खेत जो है बंधक लिया जाता था। क्या होता था, खेत बंधक लिया जाता था कि उस पे जो है बारह वर्ष के लिए हम खेती करेंगे, इसके एवज में हम आपको दस हज़ार रुपया देंगे, इस तरह होता था पहले। तो नीलामी में जो क्षेत्र है आपका जाके, जैसे कि जो ज़मींदार मान लीजिए कि यहाँ पे टैक्स देने में असमर्थ हो गया तो उसको क्या कर दिया जाता था, हटा दिया जाता था और वहाँ पे नीलामी किया जाता था, जिसमें बहुत दस पंद्रह ज़मींदार आते थे, ठीक है, कितने दस पंद्रह ज़मींदार आए, उन लोगों के द्वारा बोली लगाया गया कि ठीक है हमको एक साल में आपको हम दस हज़ार देंगे, कोई बोलता था ग्यारह हज़ार रुपया देंगे, कोई बोलता था बारह हज़ार रुपया देंगे, फाइनली बारह हज़ार रुपये में डन हो गया। तो इस तरह क्या हुआ कि जो ओरिजिनल जो ज़मींदार था उसको हटा के कोई दूसरा ज़मींदार को दे दिया इस खेत को बारह हज़ार रुपया पे, ठीक है। तो ऐसे फिर क्या हुआ कि ये चीज़ आपका विद्रोह का कारण बना, क्योंकि पहले से जो ज़मींदार मान लीजिए कि उसके पास मजबूरी में वो नहीं दे पाया तो वो क्या हो गया, उसके ज़मीन को छीन के किसी दूसरे ज़मींदार को नीलाम कर दिया गया।
Since mobile data is turned off, you'll have to connect to a Wi-Fi network first.
तो ये भी एक कारण था आपका जाके ज़मींदारों के, के मन में भी एक कारण बन गया कि हमको अब जो है इस अंग्रेज़ जितने लोग आए हैं इसको भगाना है यहाँ से, ये आ रहा है, इसके वजह से क्या हो रहा है कि हमारा ज़मीन जो है, हमारे जो ज़मींदारी व्यवस्था जो है वो छीन जा रहा है। ऑब्वियस सी बात है कि उसके पेट पे लात मार दिया जा रहा है, उसकी रोजी रोटी छीन ली जा रही है। तो आप यहाँ पे दो कारण देखें, पहला कारण क्या कि कृषकों की ज़मीन जो है छीन के बिक्री के लिए किसको बेच देता था, आपका ज़मींदारों को, और जब ज़मींदार टैक्स नहीं दे पाते थे तो उसको क्या करता था, किसी अन्य ज़मींदारों को क्या कर दिया जाता था, नीलामी के तौर पर उसको बेच दिया जाता था, ठीक है। तो ये चीज़ आपका दो कारण। तीसरा कारण क्या हुआ कि इस क्षेत्र में जो है आपका जाके ये जो है आपका जंगल महल का जो क्षेत्र है, ये वाला क्षेत्र में, इस क्षेत्र में जो है बाहरी लोग को बसाने का काम अंग्रेजों के द्वारा किया गया। बाहरी लोग यानी दीकू लोगों को यहाँ पे क्या किया, बसाया गया, ठीक है। और जिसके कारण क्या हो कि यहाँ के जो स्थानीय लोग जो हैं वो उसके साथ कभी भी कनेक्ट नहीं हो पाए। क्यों? क्योंकि इसका कारण भी है कि यहाँ से अगर जो बाहरी लोग आते थे यहाँ का स्थानीय भाषा के नहीं जान पाते थे, जिसके वजह से क्या कम्युनिकेशन नहीं हो पाता। तो सबसे बड़ी बात है कनेक्शन के लिए किसी दो व्यक्तियों के बीच में कनेक्टिविटी को मतलब कनेक्शन के लिए आप सबसे बड़ी चीज़ क्या है, भाषा। अगर आप एक दूसरे का भाषा नहीं जानते हैं तो फिर आप एक दूसरे से कनेक्ट कैसे होइएगा। दूसरी बात यह है कि यहाँ से जितने भी बाहर बाहरी लोग आए उनका सिर्फ एक ही पर्पज़ था कि कितना से कितना अधिक धन हम यहाँ से इकट्ठा करें और यहाँ से पलायन हो जाए। तीसरा कारण ये था कि ये लोग जब बाहर से आए तो यहाँ के जो लोग थे वो नीची जाति के लोग थे, तो इनको जितना हो सके इनका शोषण करना है, ठीक है। ये सब कारण आपका था विद्रोह होने का। चौथा बात क्या था कि यहाँ की जो पुलिस व्यवस्था थी, यहाँ की जो पुलिस व्यवस्था थी, पुलिसिंग जो थी, उसको भी क्या किया गया कि बाहरी लोगों को यहाँ पे पुलिसिंग के तौर पे बाहरी लोगों को यहाँ पे डिपुट किया गया, यानी जितने भी थाना पिकेट वगैरह जो यहाँ पे इस क्षेत्र में बना, इसमें सब बाहरी लोगों को बसाया गया, ठीक है, स्थानीय लोगों को नहीं बसाया गया। तो यहाँ पे भी एक विद्रोह का कारण बन जाता है क्या कि यहाँ पे जैसे कि मान लीजिए कि कोई गांव में जैसे कि किसी के घर में कुछ कांड हुआ या फिर झगड़ा झंझट हुआ, ठीक है, तो ये लोग जब थाना जाते थे तो थाना में क्या होता था कि वहाँ पे बाहरी लोग रहते थे। पहली बात तो भाषा का कनेक्शन नहीं हो पाता था, एक दूसरे से कैसे बात करना नहीं बात करना तो समझ में नहीं आता था। दूसरा कारण आपका क्या था कि बाहरी लोगों के द्वारा उतना ज़्यादा जो है अपनापन फील नहीं होता था इन लोगों को कि हम अपना बात जो है वहाँ पे थाना में जाके थानेदार को सुनाएं। तीसरा बात क्या होता था कि जो बाहरी लोग आते थे उनको सिर्फ और सिर्फ राजस्व से मतलब था, वो जितना हो सके यहाँ के स्थानीय लोगों जो भूमि जो चुआड़ लोगों हैं उसको शोषण करने का सिर्फ काम किया, ना कि उनके जो समस्या हैं उसको सुलझाने का काम किया, ठीक है। तो ये सब कारण था यहाँ पे विद्रोह होने का, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को विद्रोह होने का जो कारण है, यहाँ पे चुआड़ विद्रोह होने का कारण जो है वो 1969 में जो है आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों यहाँ पे चुआड़ विद्रोह इतने व्यापक तरीके से हुआ था इस पूरे क्षेत्र में आपका जाके, जैसे मानभूम, बाड़भूम, आपका सिंहभूम यानी कि घाटशिला वाला क्षेत्र, पंचेत, ठीक है, ये सब वाला क्षेत्र, ठीक है। तो दोस्तों अब हम लोग आगे देखेंगे कि ये जो क्षेत्र है आपका, जो जंगल महल का जो क्षेत्र है, ठीक है, ये वाला क्षेत्र आपको मैं बता दूं कि ये आपको शुरू में भी बताया था कि ये मानभूम वाला क्षेत्र हो गया जिसको धनबाद आज के डेट में जानते हैं, उसके जस्ट नीचे आपका क्या पंचेत राज्य हो गया, ये हो गया आपका बाड़भूम वाला क्षेत्र, और यहाँ पे हो गया आपका जमशेदपुर से थोड़ा सा नीचे जाइएगा तो यहाँ पे आपको घाटशिला मिलेगा। तो 1969 में आपका क्या होता है कि ये घाटशिला और जो बाड़भूम है ये वाला क्षेत्र में व्यापक तरीके से यहाँ पे क्या चुआरों के द्वारा विद्रोह कर दिया जाता है। विद्रोह के कारण आपको बता चुके हैं कि यहाँ पे अंग्रेज़ों का प्रवेश हो जाता है 1969 में, और उसके द्वारा क्या होते हैं अलग अलग तरीके से उसको क्या यहाँ के चुआर लोगों को क्या करने लगता है, शोषित करने लगता है, जिसके वजह से क्या होते हैं चुआर लोग बहुत ही व्यापक तरीके से क्या करने लगता है, विद्रोह करने लगता है, ठीक है। और क्षेत्र जो होता है क्या हो जाता है, अशांत हो जाता है। <clears throat> अब देखिए इन चुआरों का नेतृत्वकर्ता कौन था, तो आपका क्या हो गया सुबल सिंह।
ठीक है, जगन्नाथ पातर, जगन्नाथ पातर, ठीक है, श्याम गंजम, ठीक है, ये लोग यहाँ पे क्या कर रहे थे, इनके नेतृत्व में जो है चुआर लोग जो है यहाँ पे विद्रोह कर रहे थे, ठीक है। तो इस विद्रोह को दबाने के लिए यहाँ किसको भेजा गया, तो आपका, आपको पता है कि यहाँ पे मिदनापुर जो था, यहाँ पे कंटोनमेंट था मिदनापुर 1960 से ही यहाँ पे था। तो यहाँ से फिर इस क्षेत्र में भेजा गया आपका एक अंग्रेज़ अधिकारी था जिसका नाम था नन। क्या नाम था? नन। इसको तीन बटालियन के साथ भेजा आया, ये तीन बटालियन सिपाहियों के साथ इस क्षेत्र में ये आया, ठीक है। और यहाँ आने के बाद जो है इसको कुछ मतलब कि उतना अच्छे तरीके से सफलता प्राप्त नहीं हुई थी, आंशिक रूप से सफलता प्राप्त थी, लेकिन फिर भी चुआरों के द्वारा इतना व्यापक तरीके से यहाँ पे विद्रोह किया जा रहा था कि जगह जगह पे, तो नन को अकेले यहाँ पे हैंडल करना पॉसिबल नहीं हो पा रहा था। तब जाके फिर से क्या होता है, एक और व्यक्ति को यहाँ पे अंग्रेज़ अधिकारी को भेजा जाता है जिसको क्या नाम रहता है, फॉर्बस, ठीक है, फॉर्ब्स या फिर फॉर्बस, ठीक है। ये दो बटालियन के साथ यहाँ पे जाता है, दो बटालियन के साथ जो है इस क्षेत्र में प्रवेश करता है, ठीक है। और इस क्षेत्र में प्रवेश करने के बाद फिर क्या होता है कि सुबल सिंह वगैरह जो है, जगन्नाथ पातर, इस क्षेत्र से जो है क्या होते हैं कि ये लोग जंगल में जाके छिप जाते हैं और श्याम गंजम जो है वो भाग के कहाँ चला जाता है, बाड़भूम चला जाता है, ठीक है। कहाँ चला जाता है, बाड़भूम में, ठीक है। ध्यान रखिएगा, श्याम गंजम कहाँ चला जाता है, बाड़भूम में, और सुबल सिंह जगन्नाथ पातर ये क्या करते हैं, जंगल में जाके छिप जाते हैं, ठीक है। अब आगे हम लोग देखते हैं कि यहाँ से जब आपका जाके इस क्षेत्र से, जब इस क्षेत्र से आपका जाके जगन्नाथ पातर और सुबल सिंह जंगलों में छिप जाते हैं, कहाँ पे, यहाँ पे आपका जो बाड़भूम, बाड़भूम में तो आपका कौन चला जाता है, श्याम गंजम। ध्यान दीजिएगा, बाड़भूम में कौन, श्याम गंजम भाग के कहाँ चला जाता है, बाड़भूम, ठीक है। और ये जो जंगल क्षेत्र रहता है आपका जाके यहाँ पे घाटशिला और बाड़भूम के बीच में, यहाँ पे आपका जो है जो जंगली इलाका, जो पहाड़ी इलाका होता है, वहाँ पे कौन छिप जाता है, सुबल सिंह और आपका जाके जगन्नाथ पातर, ठीक है, जगन्नाथ पातर, ठीक है। अब क्या होता है कि कैप्टन नन जो है ये 69 में आता है, तो 1770 जनवरी, जनवरी 1770 के आसपास जो है कैप्टन नन और फॉर्बस दोनों को लगने लगता है कि चलो ये क्षेत्र क्या हो गया, अब शांत हो गया, ये जो क्षेत्र है अब क्या हो गया, शांत हो गया, तो अब हम लोग को ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। तो कैप्टन नन फिर क्या करता है, यहाँ से अपना बोरिया बिस्तर यानी कि अपना सिपाहियों के साथ वो किधर जाने लगता है, आपका जाके अंबिकापुर। अंबिकापुर जाते समय जब यह जंगल से गुजर रहा होता है, अंबिकापुर, जब अंबिकापुर जाते समय यह जंगल से गुजर रहा होता है कौन, कैप्टन नन, तो वहीं पे छिपे हुए जो आपका चुआर विद्रोह के जो लोग थे यानी कि चुआर लोग, उसके ऊपर हमला कर देता है अचानक। किसके, कैप्टन नन के ऊपर अचानक से हमला कर देता है। तो इससे क्या हो जाता है कि कैप्टन नन के जितने भी सिपाही होते हैं वो क्या होते हैं, बुरी तरह से जख्मी हो जाते हैं, बहुत लोग मारे भी जाते हैं, ठीक है। और कैप्टन नन जो है किसी तरह जो है वो अपना जान बचा के किसी तरह वो वहाँ से भाग जाता है। बस वैसे ही आपका किसके साथ होता है, फॉर्बस के साथ भी यही कहानी होती है। फॉर्बस भी अपना जो है दो सिपाहियों, दो बटालियन जो सिपाही था इसका, इसके साथ ये कहाँ की ओर रुख अख्तियार करते हैं, हल्दी पोखर यानी चाईबासा की ओर। कब, हल्दी पोखर की ओर ये लोग जाने के बारे में सोचते हैं, ठीक है। और जैसे ही ये रास्ते में जाते हैं तो जहाँ पे पहाड़ी क्षेत्र पड़ता है वहाँ तो पहले से एम्बुश लगा के बैठा हुआ है चुआर लोग, तो फिर क्या कहता है, इसके बटालियन पे भी यानी फॉरबस के बटालियन पे भी चुआर लोगों के द्वारा हमला कर दिया जाता है और ये, ये इसके जो बटालियन के लोग होते हैं वो तितर बितर हो जाते हैं, बहुत लोग मारे जाते हैं, बहुत लोग जख्मी हो जाते हैं और फॉरबस भी किसी तरह जो है जान बचाकर वहाँ से भाग जाता है। यानी कि यहाँ पे कैप्टन नन भी जो होता है वो भाग जाता है। यानी इन दोनों को लगता है कि चलो जनवरी 1770 तक ऐसा मतलब फील हो जाता है कि ये क्षेत्र में जो है शांति व्यवस्था है, अब यहाँ पे अंग्रेज़ों का ही नियंत्रण में सब चीज़ है। तो ये लोग फिर क्या होता है कि अपने अपने रास्ते दूसरे क्षेत्र की ओर पलायन करते हैं ताकि उस क्षेत्र को भी जीता जा सके। तो यहाँ से कैप्टन नन जो है अंबिकापुर के लिए पलायन करते हैं और फॉरबस जो है इधर से चाईबासा की ओर हल्दी पोखर की तरफ पलायन करते हैं। लेकिन बीच में ही क्या होता है कि चुआड़ लोग जो होते हैं वो घात लगा के बैठे हुए हैं, एम्बुश लगा के बैठे हुए हैं कि कब ये इधर से गुजरेंगे और उसके ऊपर हमला किया जाए। तो वही होता है कि नन के ऊपर जो है यहाँ पे जब अंबिकापुर जब ये जाते हैं तो वहाँ पे पहाड़ी इलाकों में जो चुआर लोग रह रहे थे उनके द्वारा कैप्टन नन के टुकड़ी पे क्या कर दिया जाता है, हमला कर दिया जाता है, जिससे क्या होता है कैप्टन नन जो है किसी तरह अपना जान बचा के वहाँ से भाग जाता है। और वही कहानी आपका फॉरबस के साथ भी होता है, ठीक है। उसके बाद फिर क्या होता है कि चुआरों का फिर से यहाँ पे अपना पुनः जो मतलब कि पहले से जिस तरह से ये स्वतंत्र रूप से यहाँ पे रहते थे, फिर उन लोगों के द्वारा फिर क्या हुआ, यहाँ पे स्वतंत्र रूप से रहा जाने लगा। अब आगे देखिए, यहाँ हल्दी पोखर में जो है जब घटना घटती है, ठीक है, किसके साथ, फॉरबिस के साथ, किसके साथ, फॉरबिस के साथ, ठीक है। और यहाँ पे आपका जाके जो है अंबिकापुर में घटना किसके साथ घटती है, आपका जाके कैप्टन नन के साथ, ठीक है। इसकी सूचना जब है यहाँ पे मिदनापुर में आपको पता है, आप देखेंगे अगर मैप देखिएगा तो पूर्वी सिंहभूम से सटा हुआ एक जगह है मिदनापुर, पश्चिम बंगाल का, ठीक है। उस समय जो है सत्रह सौ उनसत्तर यानी 1760 में यहाँ पे स्थापना हुई थी अंग्रेज़ों का एक कंटोनमेंट यानी कि छावनी यहाँ पे स्थापना हुई थी, जो आपको नहीं बताया था ढाल विद्रोह में कि फर्गूसन के नेतृत्व में यहाँ पे था। तो मिदनापुर से फिर क्या होता है, एक दूसरे अंग्रेज़ अधिकारी को हल्दी पोखर भेजा जाता है, ठीक है। यहाँ से एक दूसरे किसको भेजा जाता है, गुडियार को, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, किसको भेजा जाता है, गुडियार को। कहाँ भेजा जाता है, हल्दी पोखर, ठीक है। किसके साथ, दो कंपनियों के साथ, दो कंपनी सिपाहियों के साथ यहाँ पे भेजा जाता है, ठीक है। अब इसको आदेश दिया जाता है कि आप जाइए हल्दी पोखर जो है उस क्षेत्र में जाइए जहाँ पे चुआड़ विद्रोह हुआ है चुआड़ों के द्वारा, वहाँ पे उसके कारण को आप जानिए कि किस वजह से है चुआड़ों ने वहाँ पे विद्रोह कर दिया, यानी उसके मन में कौन सा रोष है, आप उसको जानिए और वहाँ पे शांति व्यवस्था कायम कीजिए, ठीक है। ये आदेश किसको दिया गया, गुडियार को दिया गया, किसके द्वारा, अंग्रेज़ों के द्वारा, ठीक है। और साथ ही इसके जो नेतृत्व करता है यानी जिन्हों जिन्होंने चुआड़ों को भड़काया, ठीक है, विद्रोह करने के लिए, जैसे यानी कि सुबल सिंह, ठीक है, सुबल सिंह हो गया, जगन्नाथ पातर हो गया, ठीक है, जगन्नाथ पातर, ठीक है, और श्याम गंजम, ठीक है, इसको जो है पकड़ने के लिए आदेश दिया गया कि इसको पकड़ के कहाँ लेके आना है, मिदनापुर जेल लेके आना है, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा।
अब जैसे ही यहाँ पे गुडियार आता है, ठीक है, इसकी सूचना आपका किसको मिलती है? सुबल सिंह को मिलती है। सुबल सिंह उस समय कहाँ रहता है? केलापाल के जंगल में छिपा हुआ रहता है। कहाँ पे? केलापाल, केलापाल के जंगल में छिपा हुआ रहता है, ठीक है। अब देखिए सुबल सिंह को जब इसकी सूचना मिलती है कि लेफ्टिनेंट गुडियार जो है उसको एकदम पूरे एकदम जोशो शोर के साथ एकदम पूरा खोजा खोजबीन चल रहा है उसका कि कहाँ पे है सुबल सिंह, उसको पकड़ना है, उसको पकड़ के मिदनापुर जेल लेके जाना है, ठीक है। तो सुबल सिंह बोलता है कि ठीक है हम जो है आत्मसमर्पण कर देंगे, ठीक है। क्या बोलता है कि सरेंडर करने के लिए उसको बोला जाता है कि सबको मतलब क्या होता है कि गुडियार जब आता है तो लोगों में क्या अफवाह फैला, अफवाह क्या मतलब कि सूचना दी जाती है कि सुबल सिंह जहाँ भी हो वो आपके सरेंडर कर दे, नहीं तो अच्छा बात नहीं होगा, जहाँ भी देखोगे तो मारे जाओगे, इस तरह का उद्घोषणा होता ही होगा। तो सुबल सिंह बोला कि ठीक है हम आत्मसमर्पण कर देंगे, बस हमको जो है जान से ना मारे, यानी कि हमको जान मेरा बख्श दे। तो ये बोलता है आपका जाके क्या, जो गुडियार होता है इसको तो साफ साफ आदेश रहता है कि सुबल सिंह को क्या करना है, पकड़ के मिदनापुर जेल ले आना है, यानी कि वो उसको किसी तरह से बख्श देने वाला नहीं था कि माफ़ी मांग लेगा तो चलो उसको छोड़ देंगे। तो इस चीज़ की सूचना जब आपका मतलब क्या सुबल सिंह को इसके बारे में खबर हो जाती है कि गुडियार उसको पकड़ के मिदनापुर जेल ले जाना, तब जाके वो क्या करता है, आत्मसमर्पण यानी कि सरेंडर से इनकार कर देता है, ठीक है, सरेंडर से इनकार कर देता है और वो वहीं पर जंगल में छिपा हुआ रहता है, ठीक। मना करने के बाद फिर गुडियार क्या करता है, अपना सर्च अभियान बहुत तेज़ कर देता है और इसको फाइनली सूचना मिलता है क्या कि जो है आपका जाके ये जो सुबल सिंह जो है ये आपका जाके जंगल में छिपा हुआ है, फलना जंगल में, यानी कि कहाँ पे, केलापाल के जंगल में छिपा हुआ है, केलापाल के जंगल में छिपा हुआ है, ठीक है। इसकी सूचना कौन देती है, तो सुबल सिंह के साथ एक व्यक्ति काम करता है, एक पाइक, यानी कि एक पाइक मतलब कहने का एक सिपाही इसके साथ रहता है जो इसका बहुत ही अच्छा रहता है, ठीक है। तो वो पाइक जो है इसके साथ जो रहता है जिसका नाम क्या रहता है, अमर सिंह, ठीक है। अमर सिंह जो है अंग्रेज़ों के साथ मिल जाता है और वो उसको सूचना दे देता है क्या कि सुबल सिंह जो है ये आपका कहाँ जंगल में, यानी केलापाल के जंगल में जो है छिपा हुआ है, ठीक है। फिर गुडियार क्या होता है कि गुडियार जाता है सुबल सिंह को पकड़ने के लिए केलापाल में। तो जब केलापाल ये पहुंचता है वहाँ पे सुबल सिंह को पकड़ने के लिए, तो फिर सुबल सिंह क्या होता है, फिर वहाँ से वो भाग जाता है। भागने के बाद फिर ये क्या हो जाता है, गुडियार आग बबूला हो जाता है और वो क्या करता है, उस जो क्षेत्र होता है उसको तहस नहस कर देता है। इतना तहस नहस कर देता है मतलब पूरी तरह से उस क्षेत्र को उजाड़ देता है ताकि सुबल सिंह ज़िंदगी में कभी भी अब फिर से वापस केलापाल लौट के नहीं आ पाए, ठीक है। उसके बाद फिर क्या होता है, इसके जो सुबल सिंह के जो आप उसके गांव होते हैं, एक तरह से आप देखिए सुबल सिंह, जगन्नाथ पातर, श्याम गंजम, ये सब कौन है, ये सब सब जागीरदार और ज़मींदार हैं, ठीक है, जागीरदार या फिर ज़मींदार हैं। आपको बताए थे कि जब ये लोग टैक्स देने के लिए तैयार नहीं होते थे या फिर किसी कारण से टैक्स अंग्रेज़ों को नहीं दे पाते थे तो इनकी ज़मीन को क्या कर दिया जाता था, नीलाम कर दिया जाता था, इनके महल को नीलाम कर दिया जाता था, ठीक है। तो वही बात है कि सुबल सिंह, जगन्नाथ पातर, श्याम गंजम, ये सब वही जागीरदार और ज़मींदार थे जिनके जगह को यानी कि ज़मीन को नीलाम करके दूसरे ज़मींदारों को दे दिया गया था, ठीक है। तभी ये लोग अंग्रेज़ों के खिलाफ हो गए थे और वो क्या किया, चुआरों को और वहाँ के घटवारों को क्या किए थे, एकजुट करके अंग्रेज अंग्रेज़ों के अगेंस्ट में विद्रोह करने के लिए क्या किया था, मतलब कि इंस्पायर्ड किया था, ठीक है। इसीलिए जो है अंग्रेज़ों का इसके साथ नहीं पटता था और ना ही सुबल सिंह, जगन्नाथ पातर, श्याम गंजम वगैरह इन लोगों का भी अंग्रेज़ों के साथ पटता था, ठीक है।
अब फिर क्या होता है कि इसके क्षेत्र को, यानी कि इसका जो गांव वगैरह जो क्षेत्र होता है, ठीक है, उसको पूरी तरह से उजाड़ देता है ताकि सुबल सिंह फिर दोबारा वहाँ पे लौट के नहीं आ सके और इसके जितने गांव होते हैं उसको क्या कर लिया लिया जाता है, गुड़ियार के द्वारा छीन लिया जाता है, ठीक है। और इसका यानी कि इसको पूरी तरह से सुबल सिंह को क्या कर दिया जाता है, बेसहारा कर दिया जाता है कि अब ये ना घर का ना घाट का, ठीक है, उसके पूरे क्षेत्र पे अब किसका अधिकार हो जाता है, गुड़ियार का हो जाता है, यानी कि अंग्रेजों का हो जाता है, ठीक है। तो जितने भी इसके जो गांव छीने गए थे उसको किसके, घाटशिला का जो राजा था, यानी कि ये वाला क्षेत्र है, आप देख सकते हैं यहाँ पे घाटशिला का जो राजा था, ये घाटशिला का जो राजा था इसके अधीन कर दिया जाता है। सुबल सिंह का जितने भी गांव छीन लिए जाते थे उसको किसके, घाटशिला के राजा के अधीन कर दिया गया था, क्योंकि घाटशिला का राजा जो है उस समय किसके, अंग्रेज के बस में था। उस समय घाटशिला का राजा आपका कौन था, एक तरह से देखा जाए तो नीमू ढाल था। जब ढाल विद्रोह हुआ था तो आपका जाके सत्रह सौ इकहत्तर के आसपास आपका अड़सठ उनसत्तर में आपका कौन था, बन गया था, नीमू ढाल बन गया था। जगन्नाथ ढाल भी आपका क्या कर रहा था, साइड साइड में विद्रोह कर रहा था। तो घाटशिला के राजा के अधीन क्या कर दिया गया था, सुबल सिंह का जितना भी गांव वगैरह ज़मीन वगैरह था इसके अधीन कर दिया था। बाद बाकी कुछ कुछ ज़मीन जो है जो अवैध रूप से कब्जा किया गया था सुबल सिंह के द्वारा कृषकों का, उसको भी क्या कर दिया, वापस कर दिया कृषकों का, ताकि कृषकों का जो है यानी कि कुछ लोगों का अगल स्थानीय लोगों का सहानुभूति आपका किसको मिले, अंग्रेजों को मिले, ठीक है। तो ये सब चालें वहाँ पर गुडियार के द्वारा चलाई गई, ठीक। और इस तरह फिर क्या हुआ, सुबल सिंह का वहाँ पर जो वर्चस्व था, जो लोगों को नेतृत्व करता था, वो नेतृत्वकर्ता को उसने क्या किया, पूरी तरह से ख़त्म कर दिया। अब यहाँ पे ख़त्म होने के बाद फिर गुडियार का काम ख़त्म नहीं होता है। फिर इसका काम क्या होता है कि आपको बताए थे कि जो आपका श्यामगंजम जो था ये भाग के कहाँ चल जाता है, बाड़भूम। ये भाग के कहाँ चल जाता है, बाड़भूम, ठीक है। तो फिर क्या होता है, इसको सूचना मिलती है किसको, आपका जाके गुडियार को। गुडियार को सूचना मिलती है क्या कि ये जो है आपका जाके यहाँ पे बाड़भूम हो गया, ये क्या है, बाड़भूम हो गया, ये बाड़भूम। तो गुडियार को सूचना मिलती है, गुडियार को जो है सूचना मिलती है कि बाड़भूम से तेरह किलोमीटर दूर एक जंगल है, ठीक है, तेरह किलोमीटर दूर एक जंगल में श्याम गंजम अपने समर्थकों के साथ वहाँ पे छिपा हुआ है, ठीक है। फिर गुडियार क्या करता है, उसको पकड़ने के लिए सीधा चल देता है वहाँ बाड़भूम, ठीक है। अब देखिए अब क्या होता है कि जब इसको सूचना मिलती है कि तेरह किलोमीटर दूर जंगल में यहाँ पे आपका कौन, श्याम गंजम छिपा हुआ है, श्याम गंजम छिपा हुआ है, ठीक है। तो ये फिर क्या गुडियार क्या कहता है, अपनी पूरी शक्ति के साथ यहाँ पे आता है और उस जंगल में क्या कर दिया जाता है, यहाँ पे जो जंगल होता है आपका बाड़भूम का जो जंगल होता है, यहाँ पे जंगल में जाके फिर ये अपने सिपाहियों के साथ वहाँ पे जाके जो आपका चुआड़ लोग जो इसके साथ में थे श्याम गंजम के साथ जो है वहाँ पे फिर क्या करते हैं, विद्रोह कर, मतलब कि ये गुडियार के द्वारा क्या किया जाता है, वहाँ पे सैनिक अभियान चलाया जाता है, ठीक है। फिर क्या होता है, दोनों तरफ से एकदम पूरा एकदम आपसी मुठभेड़ होता है, ठीक है, इधर से गोली चल रहा है, इधर से भी गोली चल रहा है, दोनों तरफ से, ठीक है। और फाइनली इतनी फायरिंग होती है, इतनी लंबे समय तक फायरिंग होती है, मतलब कहने का मतलब कि एक एक महीना दो दो महीना तक वहाँ पे चल ही रहा है मुठभेड़, ठीक है।
और इसी दरमियान क्या होता है, श्याम गंजम का तबीयत खराब हो जाता है। श्याम गंजम का क्या होता है, तबीयत खराब हो जाता है। तब जाके इसका जो भाई होता है, श्याम गंजम का जो भाई होता है, ठीक है, वो किसके पास आता है, आपका गुडियार के पास एक मैसेज लेके आता है, एक मैसेज लेके आता है गुडियार के पास कि मेरे भाई यानी कि श्याम गंजम का तबीयत खराब है, वो आत्मसमर्पण के लिए तैयार है, बस इसका जान बख्श दीजिएगा, वो आत्मसमर्पण कर लेगा, ठीक है। फिर गुडियार बोलता है कि ठीक है, श्याम गंजम को मेरे यहाँ पे जो टेंट लगाया गया था वहाँ पे आपका जाके कहाँ पे, बाड़भूम में का जो जंगल है वहाँ पे तीन ओर से पहाड़ से घिरा हुआ था क्षेत्र, तीन ओर से पहाड़ से घिरा हुआ क्षेत्र, वहाँ पे टेंट लगाया गया था किसके, गुडियार के द्वारा, ठीक है। तो फिर बुलाया जाता है श्याम गंजम, श्याम गंजम आता है वहाँ पे, वो बहुत डरा हुआ रहता है कि पता नहीं उसके साथ क्या हो जाए। फिर गुडियार के द्वारा फिर क्या होता है कि उसको आत्मसमर्पण किया जाता है और बाद में जो है भविष्य में कभी भी इसी तरह का विद्रोह करने का उसके द्वारा एक एग्रीमेंट किया जाता है। कहने का मतलब एक घोषणा पत्र तैयार किया जाता है, एक एग्रीमेंट तैयार किया जाता है कि इस तरह की कोई भी कार्रवाई उसके द्वारा नहीं की जाएगी और भी बहुत सारे शर्त रखे जाते हैं। और इसी के साथ फिर क्या होता है, श्याम गंजम जो होता है वहाँ से शिथिल पड़ जाता है और उस क्षेत्र में, बाड़भूम क्षेत्र में क्या हो जाती है, शांति व्यवस्था उत्पन्न हो जाती है, यानी कि अब किसी तरह का कोई भी विद्रोह वहाँ पे नहीं होता है, ठीक है। तो दोस्तों ये था, अभी हम लोग देखें श्याम गंजम हो गया, जगन्नाथ पातर हो गया और आपका जाके सुबल सिंह की कहानी के बारे में देखें कि इसमें जो है ये ज़मींदार या फिर जागीरदार लोग जो हैं उनके द्वारा जो है अंग्रेज़ों के विरुद्ध जो है चुआड़ों को अपने साथ मिला के विद्रोह किया गया था, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि झरिया, झरिया में जो है वहाँ और झालदा, झरिया का तो नाम आप लोग सुने ही होंगे। तो धनबाद का जो कोलफील्ड एरिया है जिसको हम लोग क्या जानते हैं, झरिया के नाम से जानते हैं। और आपका झालदा, झालदा आपका यहाँ पे हो गया। अभी के टाइम में आप जाते होंगे जब रांची से आप इधर बोकारो की ओर आते हैं तो यहाँ पे आपको एक स्टेशन मिलता होगा झालदा, ठीक है, जो बंगाल और झारखंड का एकदम बॉर्डर पड़ता है, ठीक। तो इन सब क्षेत्रों में क्या हुआ है कि यहाँ पे भी किसी तरह से यहाँ पे विद्रोह उत्पन्न हुआ, ठीक है। और इस विद्रोह को दबाने के लिए कौन से अंग्रेज़ अधिकारी को भेजा गया भेजा गया था, तो क्रॉफ्ट, ठीक है। इसको याद रखिए, कौन से अंग्रेज़ अधिकारी को भेजा गया था, तो क्रॉफ्ट को भेजा गया था, ठीक है। तो अब अभी तक कितने अंग्रेज अधिकारी आए हैं, तो कैप्टन नन आया, ठीक है। उसके बाद आपका जाके कौन आया, फॉर्बस, फॉर्बस आया। फॉर्बस के बाद आपका कौन आया, गुडियार आया, ठीक है। और गुडियार के बाद फिर आपका सत्रह सौ ये तिरासी की बात है, ये कब है, सत्रह सौ तिरासी के आसपास जो है झरिया और आपका झालदा के आसपास जो है यहाँ के लोगों ने भी क्या किया, विद्रोह करना स्टार्ट कर दिया था। तो फिर यहाँ के इस क्षेत्र को, इस क्षेत्र पर नियंत्रण करने के लिए किसको भेजा गया था अंग्रेज़ों के द्वारा, तो क्रॉफ्ट को भेजा गया था। क्रॉफ्ट जो सत्रह सौ तिरासी में आके इस क्षेत्र में क्या करता है, शांति व्यवस्था किसी तरह से बनाता है, ठीक है। तो याद रखें कि कैप्टन नन, फिर फॉर्बेस, फिर गुडियार और फिर क्रॉफ्ट आया था, ठीक है। इसको आप के जी एफ से भी याद रख सकते हैं। अभी जो मूवी आई थी के जी एफ, रॉकी भाई, ठीक है, आप लोग सभी लोग देखे होंगे। तो के से हो गया, देखिए जो लास्ट में आया उसको पहले हम लोग देखते हैं, तो के से हो गया क्रॉफ्ट, ठीक है, क्या क्रॉफ्ट, जी से हो गया आपका गुडियार और एफ से हो गया आपका फॉर्बेस, ठीक है। तो ये हो गया फॉर्बेस, क्रॉफ्ट और गुडियार, ठीक है, इसको ध्यान से याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है कि एक चीज़ हम लोग और पढ़ेंगे पंचेत राज्य के बारे में, ठीक है, पंचेत राज्य के बारे में।
पंचेत राज्य में जो है सत्रह सौ अट्ठासी नवासी के आसपास, ठीक है, सत्रह सौ अट्ठासी नवासी के आसपास यहाँ पे विद्रोह की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, ठीक है। क्या होता है कि यहाँ पे एक व्यक्ति रहता है दुर्जन सिंह, दुर्जन सिंह, ठीक है। यहाँ का जो राजा रहता है पंचेत, पंचेत का जो राजा होता है उसको अंग्रेज अधिकारी क्या बोलता है कि तुम टैक्स कलेक्ट करके हमको देना। एक निर्धारित राशि तय कर दी गई होगी अंग्रेज़ों के द्वारा कि एक आंकड़ा ले लिया होगा कि चलो हमको तुम पचास हज़ार रुपये सालाना देना, पचास हज़ार रुपये सालाना तुम हमको टैक्स देना। अब देखो यहाँ पे जिम्मेवारी किसकी हो जाती है, पंचेत का जो राजा होता है उसकी जिम्मेवारी हो जाती है, ठीक है, कि एनी हाउ जो है हमको अंग्रेज़ अधिकारी को पचास हज़ार रुपये सालाना देना है। एक, एक, एक फिगर बोलें, ऐसा कुछ फिक्स नहीं था कि पचास हज़ार रुपया देना है, एक आपको समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ कि यहाँ का जो पंचेत का जो राजा होगा उसको अंग्रेज़ों के द्वारा एक निर्धारित राशि तय कर दी गई होगी कि आपको सालाना हमको इतना देना है, नहीं तो आपको यहाँ से राजा से हम लोग हटा देंगे, ठीक है, ज़बरदस्ती। तो पंचेत राजा क्या करेगा, अपने जो अधीनस्थ जो आपका सिपाही हो गया या फिर ज़मींदार हो गया उन लोगों, या फिर यहाँ के जो स्थानीय जनता यानी कि जो जनजाति लोग रहते तो उसके ऊपर ज़्यादा टैक्स वसूलने का काम करते होंगे, ठीक है। तो इससे क्या हो गया, जनता भी आक्रोश में आ गई। साथ ही क्या हो गया कि ये कि मान लीजिए कि पैदावार ही नहीं हुआ तो वो लोग क्या देगा, उपज का हिस्सा कुछ दे नहीं पाएगा, जो उसके पैदावार का उपज का हिस्सा जो टैक्स के तौर पे देना था वो भी नहीं दे पा रहा था। तो क्या हुआ कि पूरी तरह से असमर्थ हो गया पंचेत राजा, यानी कि इन सब कारणों से क्या हो गया, पूरी तरह से असमर्थ हो गया टैक्स देने के लिए। तो फाइनली फिर क्या होता है कि अट्ठासी नवासी में जो है अंग्रेज़ अधिकारियों के द्वारा पंचेत राज्य को नीलाम करने की घोषणा की जाती है, ठीक है। पंचेत राज्य को नीलाम करने की घोषणा की जाती है कि चलो तुम अगर पैसा नहीं दे पाएगा तो तुम्हारा राज्य को हम लोग नीलाम कर देंगे। नीलाम कर देने कहने का मतलब क्या है कि तुमको हटा के किसी और ज़मींदार या फिर जागीरदार को उसको सौंप देंगे ताकि वो हमको टैक्स के तौर पे दे देगा, ठीक है। अब क्या होता है कि इसको जो है नीलामी की घोषणा कर दी जाती है, लेकिन बहुत प्रयत्न होने के बावजूद भी इसको रोका नहीं जा पाता है, रोक नहीं पाता है इसको। और फाइनली सत्रह सौ पंचानवे में, सत्रह सौ, ये घटना देखिए अट्ठासी उनासी से ये स्टार्ट हो जाती है, और फाइनली सत्रह सौ पंचानवे में जो है नीलांबर मित्रा, क्या नाम रहता है, नीलांबर मित्रा के द्वारा, नीलांबर मित्रा के द्वारा क्या होता है, पंचेत राज्य को खरीद लिया जाता है। यानी कि नीलामी में अब किसके अधिकार क्षेत्र में आ जाएगा, नीलांबर मित्रा। यानी कि अब पंचेत राज्य में जितने भी लोग हैं उससे टैक्स कलेक्शन का काम कौन करेगा, नीलांबर मित्रा टैक्स कलेक्ट करेगा। और ये टैक्स किसको देगा, अंग्रेजों को देगा, ठीक है, जो भी राशि तय की गई थी नीलांबर मित्रा के लिए, ठीक। लेकिन फिर क्या होता है, दुर्जन सिंह जो है यहाँ पे निरंतर अपना क्या करता है, विद्रोह चालू रखता है पंचेत राज्य के आसपास। ये जनरली रहता है कहाँ का, रायपुर का, ठीक है, रायपुर का। लेकिन इसका विद्रोह जो है बहुत ही व्यापक तरीके से होता है आपका रायपुर में भी और आपका पंचेत में भी, ठीक है। जिस वजह से आपका क्या होता है कि अंग्रेज़ों को फाइनली जो है, फाइनली जो है अंग्रेज़ों को एक डिसीजन लेना पड़ता है कि पंचेत राज्य की नीलामी को रद्द किया जाए। और फिर क्या होता है, पंचेत राज्य जो है इसकी नीलामी को रद्द करके पुनः उसी के राजा को जो है सौंप दिया जाता है। यानी कि इसके टैक्स में रिबेट कर दिया होगा कि चलो इस महीना, इस साल तुम नहीं दे पाया लेकिन अगले साल आपको देना ही होगा। तो फिर नीलांबर मित्रा से इसको क्या कर लिया जाता है, वहाँ के राजा को वापस उसको दे दिया जाता है। और ये जो आपका हुआ था एग्रीमेंट पंचेत राज्य का नीलामी का, उसको रद्द कर दिया जाता है, ठीक है।
अब देखिए ये जो क्षेत्र है, ये वाला जो आपका क्षेत्र आपको हम बताएं, जो जंगल महल का क्षेत्र जो है, अब देखिए इस क्षेत्र में जो है, जो है इस विद्रोह का कारण आपको हम बताएं कि ज़मींदारी प्रथा को ख़त्म कर दिया था, इस वजह से ज़मींदारों ने क्या किया, इसके अगेंस्ट विद्रोह किया। चुआर लोगों का जो है उनका शोषण कर रहा था, इसलिए उसने विद्रोह किया। साथ ही आपका उनके ज़मीन को कब्जा कर रहा था अवैध रूप से। और इसके साथ साथ और दो अन्य कारण क्या था कि यहाँ पे जो है बाहरी लोगों को क्या कर किया जा रहा था, प्रवेश किया जा रहा था। यानी कि यहाँ का जो क्या कर रहा था, यहाँ पे मान लीजिए व्यापार अगर करना होता था तो बाहरी लोग आके व्यापार करके यहाँ पे मुनाफा कमा के चले जाते थे। पुलिस शासन व्यवस्था जो थी यहाँ पे उसमें भी आपका क्या दीपू दीकू लोग यानी कि बाहरी लोग यहाँ पे जो है मान लीजिए कि कहीं पे थाना होता था, पिकेट होता था, तो वहाँ पे भी क्या करता था, बाहरी लोग यहाँ पे बसाता था, ठीक है। इसलिए विद्रोह जब हो रहा था तो उनके द्वारा एक ही चीज़ का डिमांड किया जा रहा था क्या कि यहाँ पे बाहरी लोगों को नहीं बसाया जा चुके। अभी तक हमने देखा कि विभिन्न प्रकार के विद्रोह कहाँ कहाँ पे हुए, विद्रोह के दरमियान क्या विद्रोहियों का जो यानी चुआड़ों लोगों का क्या मांग था, मांग बस इतना था कि यहाँ का जो प्रशासन हो, ठीक है, यहाँ का प्रशासन यानी कि वो स्थानीय लोग हो, ना कि कोई बाहर के लोग, क्योंकि उसके साथ उनका कनेक्टिविटी जो है बहुत अच्छे अच्छा नहीं होता, संबंध अच्छा नहीं था। कम्युनिकेशन स्किल जो होता था कि मान लीजिए कि स्थानीय लोग का भाषा अलग है, बाहर के लोगों का भाषा कनेक्ट नहीं कर पाता था। इसलिए इन लोगों का डिमांड क्या था कि यहाँ का जो शासन व्यवस्था हो, यहाँ का जो पुलिसिंग व्यवस्था हो, या यहाँ के लोगों के द्वारा ही संभाला जा सके, ताकि हमको कभी भी कुछ दिक्कत हो, हमारे घर में अगर कोई परेशानी हो, झगड़ा झंझट हो, तो हम अगर हम थाना जाएं तो वहाँ पे मेरा अपना आदमी होना चाहिए ताकि हम उसको अपना दुख सुख बतिया सकें और वो जो है हमारे दुख को समझ के हमारे समस्या का निराकरण कर सकें। और चूँकि वहाँ पे बाहर के लोग रहते थे तो उनका सिर्फ काम क्या था, उन लोगों को शोषण करना, इसलिए ये लोग जो है भड़के हुए थे। इस दरमियान जो है एक नारा भी दिया गया था जो बहुत ही फेमस रहा। क्या नारा दिया गया था आपका जाके, अपना गांव अपना राज। क्या दिया गया था, अपना गांव अपना गांव अपना राज, ठीक है, दूर भगाओ विदेशी राज, दूर भगाओ विदेशी राज, ठीक है, ये नारा दिया गया था। इसको याद रखिएगा, अगर एग्जाम में पूछे कि अपना गांव अपना राज दूर भगाओ विदेशी राज का नारा किस विद्रोह में दिया गया था, तो ये आपका हो जाएगा क्या, चुआड़ विद्रोह में, ठीक है। इस विद्रोह का जो नारा है इसी से आप समझ सकते हैं कि अपना गांव अपना राज, यानी कि अपने क्षेत्र में किसका राज होना चाहिए, अपना होना चाहिए, और दूर भगाओ विदेशी राज, यानी कि जो बाहर के लोग आए हुए हैं उसको भगा दीजिए, ठीक है, तभी हम लोग यहाँ पे शांत रहेंगे, अदरवाइज नहीं तो हम लोग क्या करते रहेंगे, विद्रोह करते रहेंगे, ठीक है। तो इसी के फलस्वरूप आपका क्या हुआ कि जब पंचायत राज का जो नीलामी हटा दिया गया, फिर भी क्षेत्र में शांति व्यवस्था उत्पन्न नहीं हुआ। फिर फाइनली सत्रह सौ अंठानवे निन्यानवे में जो है फाइनलों को, जो अंग्रेज़ों को मतलब कि ये महसूस होता है कि नहीं, यहाँ के जो लोग हो हैं, यहाँ के जो लोग हैं, जंगल महल के जो क्षेत्र के जो लोग हैं, यहाँ पे क्या होना चाहिए, स्थानीय स्वशासन मतलब कि जो पुलिसिंग व्यवस्था है यहाँ के लोगों को ही दे देना चाहिए। और इसी प्रकार इसी तरह आपका क्या हुआ कि 1800 कितना 6 मार्च 6 मार्च 1800 ईस्वी को, ठीक है, एक प्रस्ताव पारित किया गया, क्या, जमींदारी घटवारी पुलिस व्यवस्था, ठीक है, जमींदारी जमींदारी घटवारी पुलिस व्यवस्था। अब समझ में आया आपको कि यहाँ का विद्रोह होने का कारण क्या था? बाहर के लोगों को बसाना, उनके द्वारा क्योंकि कनेक्शन हो नहीं पाता था, तो डिमांड क्या था वो लोगों को कि यहाँ पे जो भी लोग यहाँ पे थाना पिकेट वगैरह में रहे या फिर टैक्स के वसूली करे तो वो हम ही लोग में से कोई रहे, ठीक है। इसीलिए ये चीज़ का जब आभास हुआ अंग्रेज़ों को तो 6 मार्च 1800 ईस्वी को जमींदारी घटवारी पुलिस व्यवस्था का प्रस्ताव ये किया गया, प्रस्ताव लाया गया, यानी कि लागू नहीं हुआ, प्रस्ताव लाया गया था आपका कब, 1800 ईस्वी में, कि ये जमींदारी घटवारी पुलिस व्यवस्था जो है यहाँ पे होनी चाहिए। और फाइनली फिर क्या होता है आपका तेरह दिसंबर, तेरह दिसंबर 1805 ईस्वी को, 1805 ईस्वी को क्या होता है यहाँ पे आपका जाके जमींदारी घटवारी पुलिस व्यवस्था को जो है अंग्रेज सरकार के द्वारा क्या होती है, स्वीकृति प्राप्त होती है। और स्वीकृति प्राप्त होने के साथ ही इस क्षेत्र को क्या किया जाता है, जंगल महल का जिला का निर्माण किया जाता है, यानी कि इस क्षेत्र को पूरा क्या बोल दिया जाता है, जंगल महल जिला, जंगल महल जिला, ठीक है। अभी तक हमने इस क्षेत्र को जंगल महल, जंगल महल इसलिए बोला जा, बोल रहे थे ताकि अभी तो हम उसके बाद का समय है, इसलिए हम जान रहे थे कि इस क्षेत्र को जंगल महल बोलते थे, ठीक है ना। लेकिन जंगल महल जो है आधिकारिक तौर पे यानी ऑफिशियली कब आया, 1805 ईस्वी में। अगर पूछा जाए कि जंगल महल जिला का निर्माण कब किया गया था तो 13 दिसंबर 1805 ईस्वी, जिसमें आपका पंचेत राज्य, मानभूम, बाड़भूम और आपका जाके क्या ये घाटशिला वाला क्षेत्र आता था, ठीक है। इस समझ में आ गया आपको। एक बार फिर से मैं बता दूं कि यहाँ के लोगों का मुख्य डिमांड क्या था, जमींदारी घटवारी पुलिस व्यवस्था, यानी कि यहाँ पे क्या जमींदारों यानी कि यहाँ के स्थानीय जनजातियों का ही क्या होना चाहिए, शासन होना चाहिए, थाना में हो या फिर टैक्स वसूलने का काम कौन करना चाहिए, हम ही लोग में से कोई करना चाहिए, ठीक है। तब जाके ये चीज़ का आभास हुआ, तब जाके अंग्रेजों ने अट्ठा छः मार्च अठारह सौ ईस्वी को क्या किया, उन्होंने एक प्रस्ताव लाया कि यहाँ पे जमींदारी घटवारी पुलिस व्यवस्था होनी चाहिए। और फिर इस पे प्रस्ताव पे काम होते होते फाइनली तेरह दिसंबर अठारह सौ पाँच ईस्वी को क्या हुआ, इसकी अंग्रेजों ने स्वीकृति प्रदान की और इस पूरे क्षेत्र को क्या कर दिया, क्या नाम दे दिया गया, जंगल महल जिला, ठीक है। इसलिए जंगल महल जिला का निर्माण पूछा जाए तो कब हो जाएगा, तेरह दिसंबर अठारह सौ पाँच ईस्वी को। अब देखिए दोस्तों, तेरह दिसंबर अठारह सौ पाँच ईस्वी को कब, तेरह दिसंबर अठारह सौ पाँच ईस्वी को आपका क्या होता है, जंगल महल जिला का निर्माण होता है। और इसके 25 वर्षों तक यह क्षेत्र जो है जंगल महल क्षेत्र यानी कि मानभूम, बाड़भूम, घाटशिला, 25 वर्षों तक यह क्षेत्र जो है बहुत ही शांत रहता है, ठीक है, किसी भी तरह का कोई विद्रोह नहीं होता है। और 25 वर्षों के बाद फिर आपका यहाँ पे कोल विद्रोह होता है 1831-32 में, आपको पता है, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखिएगा, एग्जाम में अगर पूछा जाए कि आपका जाके कि चुआड़ विद्रोह के समाप्त होने के कितने वर्षों तक जो है यह क्षेत्र जो है शांत रहा, तो 25 वर्षों तक यह क्षेत्र जो है शांत रहा था, ठीक है। साथ ही आपको मैं बता दूं कि इस जो चुआड़ विद्रोह में जो है अन्य जमींदार या फिर जागीरदार लोगों ने भी यहाँ पे बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था, जिसमें से आपका कौन-कौन था, तो उसमें से आपका हम कुछ-कुछ का नाम आपको हम बता देते हैं। तो ऐसे तो अभी हम लोग नाम सुने आपका जाके किसका, सुबल सिंह हो गया, ठीक है। किसका किसका नाम सुने थे, सुबल सिंह, सुबल सिंह, ठीक। फिर आपका जगन्नाथ पातर, इनका नाम अभी आप लोग सुने, जगन्नाथ पातर, ठीक। फिर हो गया आपका श्याम गंजम। इन तीनों के अलावे और लोगों ने भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था, जिसमें से आपका था रघुनाथ महतो, रघुनाथ महतो, ठीक है ना। इन लोगों के बारे में जो है बुक में ज़्यादा जिक्र नहीं है, इसलिए इनके बारे में बहुत कम सूचना मिलती है, लेकिन हाँ इन लोगों ने भी जो है आपका क्या है बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था, ठीक है, अलग अलग क्षेत्रों में। रघुनाथ महतो के बाद फिर आपका हो गया लाल सिंह, ठीक है, लाल सिंह, फिर मोहन सिंह, मोहन सिंह हो गया। दुर्जन सिंह के बारे में आपको बताएं, पंचायत राज्य को नीलाम करने से रोका था दुर्जन सिंह, ठीक है। फिर आपका हो गया आ, मंगल सिंह, ठीक है। इन लोगों ने जो है, ये लोग कौन थे? ये लोग सब ज़मींदार लोग थे। और आपको पता है कि अंग्रेज़ों के द्वारा क्या किया गया था कि इनका रोजी रोटी यानी इनके पेट पे लात मार दिया गया था, ये लोग टैक्स नहीं दे पा रहा था, तो इसको हटा के क्या कर दिया गया था, दूसरों लोग, दूसरे जो ज़मींदार थे उनको नीलामी में उसको बेच दिया गया था, ताकि वो लोग जो है किसी तरह से हमको टैक्स कलेक्ट करके दे। तभी इन लोगों के द्वारा चुआरों को जो है मतलब कि उन लोगों को समझा बुझा के या फिर उन लोगों को मतलब कि भड़का के अंग्रेज़ों के खिलाफ जो है विद्रोह में उतारा गया था, इन लोगों के द्वारा ही उतारा गया था, ठीक है। तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल Study4Goals को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें। जय हिंद, जय भारत।